अज़ाशुकला समाथ सिवक ने मददान के लिए लोगों को जागरू किया वहीं रूपदी गोंडा बहतर समाज और लोगों की भलाई के लिए बहतर सरकार लाना जरूरी है ऐसा कहा लोगों से अपील करते हुए अज़ेश शुकला समात सिवक ने कहा कि इसके लिए आने वाली 27 फरवरी को हर व्यक्ति मतदान करे मतदाताओं को जागरू करते हुए कहा कि लोगतंद्र को मजबूत बनाने के लिए आप लोग बढ़ चड़कर मतदान करे लोगतंद्र में हर व्यक्ति का मतदान करने का विषेश अधिकार है सभी को अपने अधिकारों का प्रयोग करना चाहिए टाकि अच्छे और सम्रद समाज का निर्मान कर सके व्यवस्ता को कोसनी के बज़ा से सुजारने का सबसे अच्छा उपाय है सोच समझ कर मतदान करना है वहीं श्रीश शुकला ने बताया कि जातपात भेदभाव से उपर उठकर मतदान करें मेरे देशवासियों बहतर मतदान कर लोगतंत्र को मजबूत बनाना है तो जरूरी है कि हर लोग अपने मतों की ताकत को समझते हुए इसका स्तमाल जरूर करें समझ देश वासियों को आने वाले सिवरात्री की बहुत बहुत सुक कामना है बहुत बहुत बढ़ाई मैं समाज सेवी अजे सुकला ग्राम हरिन्दा सोकल बिधान सभा कटरा डिश्टिक गोंडा से हूँ मैं सभी कट्राचेत वासियों से सभी परदेश वासियों से निवेजन करना चाहता हूँ कि 27 खरवरी 2022 को आप अपने पूरे परिवार के साथ मद्दान कीजिए साथ में आपके परोस में जो भुजुख हैं जो माताएं बहने हैं नया मद्दाता हैं उनका मद्दान करने में सहयोग कीजिए ये एक धर्मिक काम है इस धर्मिक काम को आप खुद कीजिए और दूसरे से भी इस धर्मिक काम को कराईए आप एक जमीनी अस्थर का विधायत चुनिए और एक अच्छी सरकार बनाने के लिए आप मद्दान कीजिए आप मत्दान करेंगे, देश मजबूत होएगा, परदेश मजबूत होएगा, आपका कट्रा पिधानसवाच छेत मजबूत होएगा, आपके हाथों में मजबूती आएगी, आप और हम उन्मिती के तरफ दोड़ेंगे, यही आप से निविदन है उन्हाँ एक बार फिर आपसे निविरन करना चाहता हूँ 27 फरवरी 2022 को मद्दान जरूर कीजिए ये धार्मिक काम आप जरूर कीजिए फिर से एक बार आप सभी को महासिवरात्री की बहुत बहुत सुब कामनाएं बहुत बहुत बढ़ाई चाहे हिन, चाहे भारत, चाहे भुलेनाथ